तो यार पहले ही बोल दूं कि यहाँ Multiverse of Madness के मेजर स्पॉयलर्स हैं। If movie नहीं देखे तो ये वीडियो अपने रिस्क पर ही देखना, क्योंकि यहाँ मैं इस मूवी के ending and post credit scene दोनों का ही एक्सप्लेनेशन दूंगा। तो चलो और डिले किए बिना पहले आते हैं सेकंड वाले post credit सीन पे। अब देखो सेकंड वाले post credit में ऐसा कुछ नहीं था। यहाँ हम देखते हैं कि पिज्जा पापा जो कि अपने फेस पे पंच मार रहा होता है और जैसे ही उसका पंच मारना रुकता है वो चिल्लाता है it's over. तो इनडायरेक्टली ये उसके फेस पे पंच के साथ ही ऑडियंस पे एक पंच लाइन भी था, <laughs> जहाँ देखो इनडायरेक्टली बोला जा रहा है कि बेवकूफ की तरह क्या बैठे हो, मूवी ओवर हो चुका है। अब इन केस आप इस कैरेक्टर को भूल चुके हो तो जब अमेरिका चैवेज स्ट्रेंज के साथ दूसरे यूनिवर्स में गई थी तब उसने पिज्जा पापा के स्टॉल से खाना उठा लिया था, ये मेंशन करते हुए कि मोस्ट ऑफ the universe में खाना फ्री होता है, बट जिस यूनिवर्स में वो थी वहां खाना फ्री नहीं था। फिर क्या, पिज्जा पापा पैसे मांगने लगते हैं एंड स्ट्रेंज उस पर एक स्पेल कर देता है जिससे कि वो खुद को ही मारने लगा। एंड वो अमेरिका चैवेज को बोलता भी है कि स्पेल का असर तीन वीक में खत्म होगा। तो हाँ, Second post credit scene इसी सीन के तीन वीक बाद का है, जिसे हमें फनी वे में दिखाया गया। वैसे इंडियन फैंस को I think ये पता नहीं होगा कि पिज्जा पापा का रोल प्ले करने वाले एक्टर ब्रूस कैम्बेल हैं, जो कि सैम रैमी के बहुत अच्छे फ्रेंड हैं एंड उनके हर मूवी में इनका कैमियो होता ही होता है। चलो अब आते हैं ending and first post credit के एक्सप्लेनेशन पे, जो कि बहुत ज्यादा मीनिंगफुल है एंड एमसीयू के फ्यूचर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी। भाई देखो ये हिंट है एमसीयू में हुए एंड गेम से भी बड़े इवेंट का, तो हाँ गौर से सुनना। तो अगर पहले ending पे आए, जहां वांडा के साथ मल्टीवर्सल लोचा एंड करके डॉक्टर स्ट्रेंज सैंक्टम से निकलकर घूम रहे हैं एंड सडनली उन्हें स्ट्रीट के बीचों बीच पेन होता है, वो चिल्लाते हैं और हम स्ट्रेंज के फोरहेड पे थर्ड आई देखते हैं एंड यहीं पे मूवी एंड हो जाती है। अब वैसे हमें ये थर्ड आई ऑलरेडी पहले ही सिनिस्टर स्ट्रेंज में दिखाया जा चुका था एंड वहां ऐसा एक्सप्लेन किया गया था कि जो भी डार्क होल्ड यूज करता है तो उस यूनिवर्स में एंड उसे यूज करने वाले पे इसका मेजर इंपैक्ट होता है। अब वहां सिनिस्टर स्ट्रेंज का third eye dark hold use करने से मिला था। तो हाँ, इससे ही क्लियर हो जाता है कि जब मेन यूनिवर्स के डॉक्टर स्ट्रेंज ने वांडा को रोकने के लिए डार्क होल्ड का यूज किया तो इससे उसे भी थर्ड आई मिल गया। अब बहुत लोग बोलोगे कि वांडा के साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ, तो I feel कि अलग-अलग कैरेक्टर्स पे इसका अलग इंपैक्ट होता है। मे बी सॉर्सरर्स को थर्ड आई मिलते हैं एंड विचेस के फिंगर ब्लैक होने लगते हैं। वांडा विजन में जब एगेथा डार्क होल्ड का यूज कर रही थी तो उसके भी फिंगर्स ब्लैक हो गए थे एंड सेम यहाँ वांडा के साथ भी हुआ। इन सेंस कह सकते हो कि ये जो चेंजेस हैं वो बस डार्क होल्ड के करप्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। बट देखो इसका मतलब ये भी नहीं है कि मेन यूनिवर्स का स्ट्रेंज करप्ट हो चुका है। हमने ऑलरेडी देखा ही है कि वांडा ने सारे यूनिवर्स के डार्क होल्ड को डिस्ट्रॉय कर दिया था, मतलब पूरे मल्टीवर्स में अब डार्क होल्ड है ही नहीं। तो हाँ, स्ट्रेंज के करप्ट होने की बात यहाँ पे आती ही नहीं है। अब देखो आप ये कह सकते हो कि सिंस अब डार्क होल्ड नहीं है तो third eye is not a bug, it's a feature. अब देखो ये जो थर्ड आई है डायरेक्ट मूवी में नहीं दिखाया गया, ये ऑलरेडी कॉमिक्स में भी दिखाया जा चुका है। वहां ये डार्क होल्ड के चलते नहीं बट I of Agamotto के चलते मैनिफेस्ट हुआ था। तो हाँ, आई ऑफ एगोमोटो के कॉमिक्स में और भी कई सारे सुपर पावर्स हैं जो कि I think in future of MCU हमें दिखाया जाए। ये बस टाइम स्टोन के लिए नहीं था। वहां आई ऑफ एगोमोटो के हेल्प से स्ट्रेंज को जो थर्ड आई मिली थी उससे वो किसी भी पर्सन के सोल में देख सकता था, मतलब एक तरह से उससे कोई कुछ छुपा नहीं सकता था। बेसिकली थर्ड आई स्ट्रेंज को एक एक्स्ट्रा सेंस देता है जो कि नॉर्मल आई से देखा नहीं जा सकता। तो हाँ, थर्ड आई का मार्वल में यही कॉन्सेप्ट है। इसके बाद यही सीक्वेंस कंटिन्यू होता है First Post credit में, जहां अगेन डॉक्टर स्ट्रेंज चिल कर रहे होते हैं, अपना इवनिंग वॉक पे होते हैं एंड उनके पीछे सडनली एक कैरेक्टर आती है और बोलती है कि तुमने इनकर्जन कर दिया एंड हमें उसे फिक्स करना होगा। वो एक मिस्टीक डैगर निकालती है एंड उससे एक पोर्टल ओपन करती है डायरेक्ट डार्क डायमेंशन में। अब इस डार्क डायमेंशन को आपने डॉक्टर स्ट्रेंज की फर्स्ट मूवी में देखा ही होगा। भाई इस डायमेंशन को डोरमामू रूल करता है। वो कैरेक्टर बोलती है कि डर तो नहीं रहे एंड डॉक्टर स्ट्रेंज अपने स्कार्फ को पीछे फेंकता है जो कि क्लोक ऑफ लेविटेशन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है एंड वो अपने प्रॉपर सॉर्सरर के सूट में आ जाता है और साथ ही उनका थर्ड आई भी ओपन हो जाता है और वो बोलता है बिल्कुल नहीं एंड दोनों डार्क डायमेंशन में चले जाते हैं। अब देखो पहले इस न्यू कैरेक्टर को एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये कैरेक्टर थी कॉमिक से क्लिया, जो कि डोरमामू के डार्क डायमेंशन की सॉर्सरर सुप्रीम है एंड इसी के साथ डोरमामू की भांजी भी। अब देखो टेंशन मत लो, ये कोई विलन नहीं है। देखो कॉमिक्स में हुआ क्या था कि जब डोरमामू अर्थ पे हमला किया था तो एंशिएंट वन ने स्ट्रेंज को डार्क डायमेंशन में भेजा था, जहां क्लिया ने पहली बार स्ट्रेंज को देखा एंड उसके एबिलिटीज से इंप्रेस हो गई। फिर क्या उसने डोरमामू को धोखा दिया एंड स्ट्रेंज की हेल्प करने लगी एंड लेटर उनकी शादी भी हो गई और क्लिया बनी क्लिया स्ट्रेंज। इसके बारे में और डिटेल में जानना है तो मैंने एक आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, या फिर कुछ मंथ्स में मैं इस पे एक सेपरेट ओरिजिन वीडियो बना ही दूंगा। वैसे यहाँ जो डैगर दिखाया गया है जिससे कि उसने डार्क डायमेंशन का पोर्टल खोला, उसके बारे में मुझे कोई डिटेल तो नहीं मिला, बट जैसे स्लिंग रिंग के हेल्प से यहाँ के सॉर्सरर पोर्टल खोल सकते हैं तो मे बी ये डैगर वैसे ही कुछ हो सकता है, जिससे कि क्लिया जो कि डार्क डायमेंशन की सॉर्सरर सुप्रीम है वो भी पोर्टल ओपन कर सकती है। अब यहाँ पे एक वर्ड उसने मेंशन किया था, इनकर्जन, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेम यही वर्ड जब यूनिवर्स 616 का स्ट्रेंज 838 के इल्यूमिनाटी से मिला था तब उन्होंने भी मेंशन किया था। वहां बोला गया था कि उनके यूनिवर्स के डॉक्टर स्ट्रेंज ने थैनोस को रोकने के लिए डार्क होल्ड का यूज किया था एंड उसके चलते इनकर्जन स्टार्ट हो गया था एंड इनकर्जन को रोकने के लिए उन्हें अपने यूनिवर्स के स्ट्रेंज को मारना पड़ा था। तो हाँ, जैसा कि मैंने पहले बताया कि डार्क होल्ड सिर्फ यूज करने वाले को नहीं बल्कि जिस यूनिवर्स में उसे यूज किया गया है उस पर भी इंपैक्ट करता है एंड इनकर्जन इसी का रिजल्ट है। इसमें दो यूनिवर्स एक दूसरे से कोलाइड होने लगते हैं, जिसमें या तो दोनों ही यूनिवर्स डिस्ट्रॉय हो जाएंगे या फिर सिर्फ एक ही बचेगा। एंड सिंस वांडा को रोकने के लिए स्ट्रेंज ने डार्क होल्ड का यूज किया था तो एक और इनकर्जन स्टार्ट हो चुका है। अब देखो इस इनकर्जन से कॉमिक से बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट कनेक्टेड है, सीक्रेट वॉर्स का इवेंट, एंड सीम्स वही इवेंट अब एमसीयू में भी दिखने वाला है। देखो सिंपली समझाऊं तो सीक्रेट वॉर्स के इवेंट में मल्टीपल यूनिवर्स एक दूसरे से कोलाइड होने लगे थे एंड हमें यहाँ डिफरेंट यूनिवर्स के सुपर हीरोज वेरिएंट्स एक दूसरे से ही लड़ते दिखे थे। एंड वेरिएंट्स के बारे में तो हमें ऑलरेडी लोकी के सीरीज से एक्सप्लेन किया गया एंड इस मूवी में हमने वेरिएंट्स को एक दूसरे से लड़ते भी देख लिया। तो हाँ, अब इंटरनेट पे यही डिस्कशन चल रहा है कि ये इनकर्जन का इवेंट डायरेक्टली रिजल्ट करेगा सीक्रेट वॉर्स के इवेंट को। और हाँ, मुझे ये भी लगता है कि एमसीयू में भी एक तरह से चेन रिएक्शन चल रहा है। पहले लोकी की सीरीज में सैक्रेड टाइमलाइन का ब्रेक होना, then no वे होम में स्पेल का रॉन्ग होना।
एंड अब यहाँ इंकर्जन। फॉर श्योर ये इवेंट्स एक दूसरे को इम्पैक्ट कर रहे हैं, जिसका रिजल्ट सीक्रेट वॉर्स होगा। तो यार ये था मेरा ending and post credit का एक्सप्लेनेशन। मैंने बहुत ही सिंपल वर्ड्स में समझाने की कोशिश की है, तो होप सो कि आपको अच्छा लगा होगा। इफ हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड ऐसी और ऑसम कंटेंट आने वाले हैं तो उसके लिए अभी सब्सक्राइब कर देना। इस मूवी का रिव्यू देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड डार्क होल्ड के मैजिकल पावर्स को जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.